नमस्ते दोस्तों, नमः शिवाय। आज मैं फिर से आ गई हूँ एक और रेसिपी के साथ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर पसंद आए तो लास्ट में लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए, ये बनाने के लिए मैंने लिया है और सात pyaj है, बट बहुत छोटे छोटे हैं, तो अगर मीडियम होता तो आप तीन रहता तो भी काम चल जाता। फिर इसको इस तरीके से ना बिल्कुल पतले पतले स्लाइसेस में काट लिया है मैंने। देखो बिल्कुल जैसे छोटे छोटे टुकड़े होते हैं ना चौकोर, वैसे काटा है मैंने। और उसके बाद मैंने ली है थोड़ी सी हरी लहसुन, हरा वाला है, और मैंने डेढ़ इंच के करीब अदरक का टुकड़ा लिया है फ्रेश। तो पहले हम लहसुन को भी छोटे छोटे बिल्कुल पतला पतला काट लेंगे, देखिए कैसे। और मैं चॉपिंग बोर्ड पे इजीली नहीं काट पाती हूँ तो मैं ऐसे ही काटती हूँ, तो माइंड मत करिएगा। तो लहसुन को मैंने देखो सबको इस तरीके से काट लिया है, बिल्कुल पतला पतला। और अब हम अदरक को भी बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े में काट लेंगे इस तरीके से। और हमने एक टमाटर सिर्फ लिया है क्योंकि मैं dahi यूज़ करूँगी तो इसलिए टमाटर कम है। तो टमाटर का भी इस तरीके से वाइट पार्ट निकाल के इसको भी बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया है हमने। फिर हमने लिया है ये Paneer. ये Paneer था साढ़े सात सौ ग्राम। तो देखिए इसको हमने इस तरीके से कट कर लिया है मोटे मोटे और बड़े बड़े पीसेस में। उसके बाद हमने चढ़ाई है कढ़ाई। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है तो इसमें हम डालेंगे ऑयल। ऑयल में सरसों का ही जो तेल होता है ना वही खाते हैं हम लोग। तो तेल हमारा गर्म हो गया है तो इसमें हम सारे Paneer के टुकड़े को अच्छे से डाल डाल के फ्राई कर लेंगे। दो बार में हो गया था सब फ्राई। तो देखिए बहुत ज़्यादा रेड भी नहीं करना है, ऐसे हल्का हल्का सा इसको फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा फ्राई कर देने से Paneer जो है ना वो हार्ड हो जाता है, तो हार्ड भी नहीं करना है। और फ्राई कर देने से टेस्ट थोड़ा सा अच्छा आता है, तो फ्राई करना है बट बहुत ज़्यादा नहीं। और जब तक ये फ्राई हो रहा है ना तब तक देखिए इधर हमने पानी गर्म कर लिया था पतीले में, और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक। ये स्पून छोटी है इसलिए एक दिख रहा है। और जो फ्राई किए हुए Paneer है ना उनको हम इसी में गर्म पानी में डालेंगे, सो that ये सॉफ्ट रहे, हार्ड ना हो, गर्म भी रहेगा और सॉफ्ट भी रहेगा। आवाज़ मेरी थोड़ी सी ख़राब हो गई है, कोल्ड हो रहा है। तो ये देखो इसी तरीके से सारे जो Paneer है ना उनको हम निकाल के और गर्म पानी में डाल लेंगे।
और उसके बाद जो बाकी बचे हुए पनीर हैं उनको भी सेम ऑयल में हम फ्राई करेंगे, ऐसे ही हल्का हल्का, बहुत ज़्यादा नहीं। और उनको भी निकाल के हम गर्म पानी में डाल लेंगे। और उसके बाद ना सेम ऑयल में ही हम, अगर ऑयल ज़्यादा है तो थोड़ा कम कर सकते हैं, सेम ऑयल में ही हमें बाकी चीज़ें करनी है प्रोसेस। तो देखिए मैंने इसमें डाला है दो tejpatta जिसको तोड़ लिया है, थोड़े से गरम मसाले हैं खड़े, जैसे एक इलायची है जिसको मैंने खोल लिया है, मोटी वाली इलायची है, एक टुकड़ा दालचीनी का है, पाँच लौंग है, आधा javitri का फूल है, बारह पंद्रह के करीब Kali mirch साबुत और आधा चम्मच jeera. इन सबको हमने तेल में डाल दिया है और ये थोड़ा सा भुन गया है। तो उसके बाद हमने ये जो हरा लहसुन काट के रखा था इसको डाल दिया है। और साथ में ही बिल्कुल थर्टी सेकेंड के बाद हमने ये जो अदरक काट के रखा था ना इसको भी डाल देंगे। और इन दोनों को थोड़ा सा भुनेंगे हम थोड़ी देर तक। और साथ में ही हमने डाल दिया है आधा चम्मच adarak lahsun का पेस्ट। इससे डालने से ना जो pyaj वगैरह होते हैं ना वो बहुत अच्छे से गल जाते हैं। तो adarak lahsun मैंने डाला था ऑलरेडी, बट ये बिल्कुल थोड़ा सा मैंने पेस्ट भी यूज़ किया है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। और उसके बाद थोड़ी देर भुनने के बाद हमने डाल दिया है कटा हुआ pyaj। और आपको पता ही है मैं pyaj के साथ में ही डाल देती हूँ नमक। तो मैं नमक डाल रही हूँ। नमक स्वाद के हिसाब से होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि कम होगा तो हम डाल सकते हैं, बट ज़्यादा हो गया तो बहुत मुश्किल होती है, निकाल नहीं सकते। तो नमक डालना है और उसके बाद से इसको अच्छे से मिला के और ढक ढक के इसको हमें भूनना है, ताकि ना ब्राउन होने के साथ साथ ना ये थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो जाए, क्योंकि कढ़ाई में बना रहे हैं ना, तो इसलिए हम इसको ढक ढक के भूनेंगे। बीच बीच में चलाते रहना है, मतलब अटेंटिव रह के बनाना है। ऐसा नहीं कि हमने pyaj डाल दिया, ढक दिया और किचन से बाहर चले गए, पता चले आए तब तक धुआँ निकल रहा है। तो ऐसे नहीं करना है, बीच बीच में लगातार चलाते रहना है। तो देखिए मैं ढक ढक के भून रही हूँ इसको। अब ये जो pyaj है ना ये सेवेंटी एटी परसेंट तक हो गया है। देखिए थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो गया है। थोड़ी देर और भूनेंगे हम इसको। अब देखिए अब हम इसको लगातार चलाते हुए भुनेंगे। ऑलमोस्ट हो गया है pyaj।
देखिए अब इसको मैं ना, क्योंकि अब ढक के पकाऊंगी ना तो जल भी सकता है, इसलिए मैं इसको लगातार चलाते हुए भून लिया है मैंने। और देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया था तो मैंने इसमें डाल दिया है टमाटर, जो मैंने काट के और बीज निकाल के रखा था। और टमाटर को भी थोड़ी देर चलाएंगे हम, आधा मिनट के करीब। और फिर इसमें हम ऐड करेंगे मसाले। तो मैंने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर। मुझे अंदाज़ा है, मैं चम्मच नहीं लेती हूँ बट अंदाज़ा है मुझे कि कितना होता है चम्मच। आधा चम्मच मैंने जीरा पाउडर लिया है और एक चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है मार्केट वाला। और हमने ली है पौना चम्मच हल्दी, मतलब थ्री फोर्थ हल्दी ली है। और डेढ़ चम्मच के करीब मैंने ली है कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि इसको कश्मीरी लाल पनीर भी बोलते हैं तो कलर आना बहुत ज़रूरी है। और साथ में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी, ताकि ये जो मसाले हैं वो जले नहीं और बहुत आराम से भुन जाएं। और उसके बाद से इसको हम चला के ढक देंगे। बट ध्यान ये रखना है कि जो मसाले हैं ना उनको मीडियम टू लो पे ही भूनना है, हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है, नहीं तो वो जल जाएंगे। तो देखिए मसाला जो है वो बहुत ही बढ़िया से भुन रहा है। जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है मसाला भूनने में। मसाला बहुत प्रेम से भुनता है, बहुत प्यार से, पेशेंस से। तो स्लो फ्लेम पे जितना हम मसाले को भूनते हैं ना उतना बढ़िया फ्लेवर आता है, क्योंकि मसाले जलते नहीं हैं और अच्छे से पकते हैं। और इस तरीके से हम इसको कूट रहे हैं ताकि जो टमाटर है वो बिल्कुल घुल मिल जाए। और जब तक मसाले भुन रहे हैं ना, तो ये मैंने आधा कप लिया था इसमें दही और आधा कप है fresh dudh ki malai है वो मैंने लिया है। और गला ख़राब है, प्लीज़ माफ़ करिएगा। तो अगर दही मीठी हो या पानी निकाली हुई दही हो तो आप पूरा दही भी ले सकते हो, बट मैंने आधा दही आधा मलाई लिया है, इसको बीट कर लिया है। अब मसाले देखो ये हो चुके हैं पूरी तरीके से, आप देख सकते हैं। तो मसाले को अच्छे से, जैसे थोड़े बहुत टमाटर बचे हैं ना, इसको मैंने कूट लिया है। और अब साथ में मैं डाल दूंगी ये जो बीट किया हुआ दही और फ्रेश क्रीम था वो। और थोड़ा सा मैं पानी ऐड कर रही हूँ ताकि ये दही भी बेकार ना हो और मसाले को भूनने के लिए थोड़ा सा पानी मिल जाए, ताकि मसाला प्यार से भुनेगा, आराम से जलेगा नहीं। और अब हमें ये करना है ना कि इसको तब तक लगातार चलाते रहना है जब तक कि मसाला उबलने ना लग जाए, क्योंकि हम जब भी मलाई वगैरह यूज़ करते हैं ना और अगर उसको हम छोड़ देते हैं तो फिर वो फट जाता है, कलर भी ख़राब हो जाता है और टेस्ट भी कड़वा आता है। तो इसको लगातार चलाना है। एक डेढ़ मिनट चलाने के बाद देखिए उबलने लग गया था ये अच्छे से। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च, मैंने पाँच ली है हरी मिर्च और बीच से ऐसे खोल दिया है इसको। आप मिर्ची अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद मैंने ली है थोड़ी सी kasuri methi, इसको भी क्रश करके डाल देंगे इसमें। और उसके बाद लास्ट में मैंने बिल्कुल आधी चम्मच से भी कम मैंने डाला है garam masala घर का बना हुआ। ये घर का बना हुआ है, बहुत ही अच्छा है और इसको मैं हर सब्ज़ी में यूज़ करती हूँ। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ आधा धनिया पत्ता मैं अभी डाल दे रही हूँ, आधा मैं लास्ट में डालूँगी। तो और अब इन सबको डालने के बाद ना अच्छे से मिला लेना है और इनको ढक के अब थोड़ी देर तक भूनना है, दो तीन मिनट ही भूनना है, हो जाएगा। तो देखिए कितना बढ़िया भुन रहा है, दोबारा ऑयल ऊपर आने लग गया है और कलर आप देख सकते हैं कि कितना मस्त आया है और बहुत ही क्रीमी बना है ये जो ग्रेवी है, बहुत ही क्रीमी और खुशबू तो सच में बहुत ही अच्छी आ रही है। ये मेरे घर वालों को इतना पसंद है ना कि वीकली दो बार बनाना पड़ता है मुझे। और ये देखो, ये जो है पानी मैंने थोड़ा सा ऐड किया है, अगर आपको रोटी के साथ खानी है तो अपना ऐड करो, बट मुझे चावल के साथ खानी है तो थोड़ा सा मैंने पानी अभी ऐड करा है। वैसे अगर ना ऐड करो तो ज़्यादा बढ़िया बनता है, बट वो भी देखना है। <laughs> तो उसके बाद से देखो अब जो है ना ये ग्रेवी बिल्कुल रेडी है। अब इसको ढक देते हैं, थोड़ी सी जो कसर बाकी है वो हो जाएगी, तब तक हम निकाल लेते हैं जो पनीर गर्म पानी में डाला था। ठीक है, तो देखिए इसको हम निकाल रहे हैं और ये देखिए कितना सॉफ्ट है, बिल्कुल स्पंजी, बिल्कुल सॉफ्ट और टूटा भी नहीं है, मतलब बहुत ही मज़ा आता है खाने में, इसीलिए मैं बड़े-बड़े पीसेस में काटती हूँ। अब ये ग्रेवी बिल्कुल रेडी तो पहले ही था, बट अब जो भी कसर बाकी थी वो भी निकल गई। तो अब हम इसमें पनीर को डाल देंगे और पनीर को ना बहुत ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं है, इस तरीके से हम डिप कर देंगे इसको ग्रेवी में और ढक के इसको मैक्सिमम डेढ़ से दो मिनट पकाएंगे। तो देखिए हमने इसको पका लिया है, लगभग एक डेढ़ मिनट, डेढ़ मिनट के करीब पकाया है।
तो अब मैं ऊपर से इसमें डाल रही हूँ धनिया पत्ता। और सच बोल रही हूँ कि बहुत ही यमी बनता है, देखने से पता नहीं चलेगा। एक बार आप ट्राई करो मेरे तरीके से, और अगर पसंद आए तो लाइक करना, और ना पसंद आए तो मुझे बताना कि क्या कमी थी, तो मैं उसको ठीक करूँगी। ठीक है, अब गैस मैंने कर दिया है बंद, इसको ढक दिया है। थोड़ी देर बाद हम सर्व कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा रेसिपी। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।